नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आज की फ्रेश वीडियो में अगर आपको 2TB Cloud Storage बिल्कुल फ्री में चाहे तो आज का वीडियो देखते रही है तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कहां पर से आपको बिल्कुल फ्री में 2000GB यानि की 2TB का Cloud Storage बिल्कुल फ्री में मिलेगा तो यहां पर एक website open है यहां पर आपको दिखा रहे हैं इसका नाम है filetera.com सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि यह किसी भी फरकर का sponsor वीडियो नहीं है एसे मैं Google के अंदर search करा था तो यह website मुझे मिला इसके बाद मैंने इसको यूज किया और इसके बाद में वीडियो बना रहा हूँ आज मैं आपको सब कुछ डिटल में बताऊंगा कि यह जो stories आपको यहाँ पर मिलता है इसको आपको कीस तरह से यूज करना अगर आप एक blogger है या तो यूटूबर है तो यह जो stories यानि कि यह जो website हो आपको काफी helpful हो सकती है तो simple आपको Google के अंदर लिखना है फाइल टेरा तो यह आपके सामने website open होगा सबसे पहले हम इसके feature के बारे में बात करते हैं यहाँ पर सब कुछ लिखा कि आपको किसी भी परकर का payment नहीं करना है आपका payment डिटल एड नहीं करना है only on आप अपनी email address के मदर से यहाँ पर account ब यह हैं तो इसकी तो speed हैं वो काफी अच्छे मिलती हैं इसके बाद इसके अंदर अगर आपको ऐसा करना है कि किसी भी परकर की file आपके friend के साथ आप share करतो हम और यह file secret है तो इसके अंदर आप password भी set कर सकतो हम बीना password के आपकी file को कोई download नहीं कर वेगा इसके बाद इसके अ अंदर काफी सारे ऐसे फीचर हैं इसके बार में यहां पर लिखा है मानली जै मैं एक यूटूबर हो और मुझे मेरे सब्सक्राइबर के साथ जो किसी भी परकर की file है बड़ी file है इसको share करना है तो यह website आपको helpful हो सकते हैं यह वडियो के अंदर में आपको share करके भी पास बात यह हैं कि आपको किसी भी परकर की payment डिटल एड़ नहीं करनी हैं दूसरी साथ की तरह अब देखिए payment डिटल एड़ करना का option आता है तो हमें होड़ा सा जो रिक्स जैसा लगता है कि कहीं हमारे जो debit card या तो credit card के साथ कुछ फ्रोड ना हो जाए यहां पर यहां प आपको इतनी information देने हैं इसके अलावा किसी भी परकर की information नहीं देने हैं simple sign up button के उपर आपको क्लिक करना है इसके बाद यहां पर आपको देखा देखा देगा जैसे आपने sign up button के उपर क्लिक हैं तो यहां पर एक activation email है वो आपके register email के अंदर send होगा इसके अंदर एक activation link वो successfully active हो जाएगा तो यहां पर हमारा email open है Gmail simple यहां पर एक बार refresh करेंगे यहां पर आपको देखा देखा देगा की file tera के तरफ से हमें successfully एक email आचुका है इसको हम open करेंगे और इसके अंदर यहां पर आपको देखा देगा कि एक button देखा देगा follow this link यहां की simple आपको इसके ओपर क्लिक करना है जैसे वहां पर क्लिक देखा देखा कि registration आपका successfully complete हो जोगा है आपको आपका username एड़ करना है इसके बाद यहां पर आप आपको पासफ़र लिख लिए पासफ़र लिखना के बाद सिंपल आपको login बटन के ओपर क्लिक करना है तो आपका यहां पर जो file tera का account है वो successfully ready है यूज करना के लिए अब देखिए यह जो account है अगर आप एक blogger है तो यूटूबर है तो किस तरह सा आपको यूज करना है वो मैं आपको बता देता हूँ for example अगर आपके subscriber के साथ आपको किसी भी प्रकार की theme है इसको share करनी है तो यह जो story से इसका यूज करक तो जैसे कि यहाँ पर मेरे पांस दूसरा जो file देरा account open है इसके अंदर मैंने already एक जो newspaper का theme है वो share करके रखा है यहाँ पर इसका जो interface open है सबसे पहले तो बात कर लें थे कि इसके अंदर आपको कीस तरह से जो folder बनाना है और file upload करनी है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो एक option मिलेगा new directory simple यहाँ पर आप जो आपको किसी भी प्रकर का अगर folder बनाना है तो यहाँ पर आपको लिखना है प्लस के sign कर आप क्लिक कीजे तो आपके storage के अंदर एक folder add होगा यहाँ पर plugin add हो चुका है इसके बाद यह जो plugin folder है इसके अंदर आपको किसी भी प्रकर की file upload कर eligibility अंदर upload हो रहा है तो यहाँ पर आपको देखेड़एगा file successfully upload हो तोब मुझे की यहा करना है कि यह जो file है इसको मेरे friend के साथ मुझे share करना है तो यहाँ पर आपको देखेड़एगा प्लस का sign है इसका उपे अप क्लिक करना है इसके बाद यहँआँ पर आपको 2 option मिलते ह यह जो link है, इसको कोई open करेगा, तो यहाँ पर file data का जो website open होगा, और यहाँ पर आपको देखा दागा कि आपका जो particular file है, वो यहाँ पर available है, और simple इसके उपर click करके, कोई भी visitor इसको download कर सकता है, और यह server है, इसकी speed बहुत ही अच्छे है, इसके बाद जो अगर आपको इसके इसकी यहाँ पर देते हैं, demo और simple यहाँ पर इसको generate link के उपर click करते हैं, एक और link यहाँ पर generate होगा, coffee करते हैं, और दूसरे browser के अंजर हम open करते हैं, और यहाँ पर इसको open करते हैं, तो यहाँ पर आपको देखे देगा, कि आप link open करोगे, तो यहाँ पर आपको password करना होग पास्टोर रेट करने के बाद ही, यह जो link है वह ओपन होगा, यहाँ पर हमने फास्टोर रिट किया था, वह पास्टोड लेटे हैं और यहाँ पर button के उपर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर आपको देखे देगा कि यह जो फायल है, वह आपके सामने आ चुके, तो इस तरह से आप इस तोरेज का यूज़ कर सकतों इसके अंदर आप 2TB याने कि 2000GB तक आपका जो फाइल है वो अप्लोड कर पहोंगे जैसे कि यहाँ पर यह थीम है अब देखिए इसके तो साइस है 44 MB तो अब यहाँ पर मैं आपको टेश्ट करके देखाता हूं कि यह जो फाइल है अग 44 MB का है इसके उपर मैं क्लिक करता हूं इसके बाद कंट्रोल जे तो यहाँ पर आपको देखे देगा कि सर्वर की तरफ से कैसा रिस्पॉंस मिला है बहुत ही बार ऐसा होता है कि आपका इंटरनेट का स्पीड बहुत ही अच्छा है फिर भी अगर सर्वर का स्पीड बहुत इसके बाद मैं आपको एक और बात बदाना चाहत हो कि प्लीज इस पर करकर के दो स्टोरेज होते हैं इसके अंदर आप अपने सिक्रेट फाइल अपलोड मत की जगा जैसे कि आपके जो गवर्मेंट डोक्यूमेन हो गया या तो आपके यूजफूल फाइल है इस परकर के फाइल को आपको इसके अंदर स्टोर नहीं करना है यह मैंने जोईस्ट आपको आपके किसी भी परकर के जो थीम प्लग इन या तो किसी भी परकर याँ यात को बस दोस्तों आज तो बस दोस्तों आशाको यह अग तक था मैं होग में हो कि आपको पसंद आयक Con makes शर कर दीजें साथ उसाथ हमसिक कर लिजएंग्यों ताकि आपको ऐसे । पाए अभण बडाया वोडियो मिलताग्यों थाइंग्यों फसे वीडियो